Namaste Mommies, क्या आप इस सोच में हैं कि आपको अपने बच्चे के लिए diapers Use Krna Chahiye Ya Nahi? आपने कई लोगों को ये कहते हुए सुना है कि बच्चे को लंगोट में ही रखना चाहिए, डायपर्स रखना बहुत हानिकारक है बच्चे के लिए। तो मॉमीज़, मैं आपका ये डर निकालना चाहती हूँ और आपको ये बताना चाहती हूँ कि डायपर्स यूज़ करने में कोई दिक्कत नहीं है। जब बच्चा हॉस्पिटल में पैदा होता है तो वहाँ भी बच्चे को डायपर पहनाया जाता है। अगर ये इतना हानिकारक होता तो जिस जगह पे आपने अपने बच्चे के जन्म के लिए भरोसा किया है, क्या वहाँ पे डायपर का इस्तेमाल करते हो? बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो लंगोट में वेट और बहुत ही ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील करते हैं। जब भी पी करते हैं हर बार रोते हैं। अगर वो नींद में पी करते हैं तो उनकी नींद भी खराब हो जाती है। वहीं डायपर पहनाने से वो ड्राई और कंफर्टेबल महसूस करते हैं और चैन की नींद सो भी पाते हैं। बस डायपर का इस्तेमाल करते हुए हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है मॉमीज। पहली बात, एक अच्छी क्वालिटी के डायपर में इन्वेस्ट करिए प्लीज़। चाहे वो रेगुलर डायपर हो, चाहे बैम्बू डायपर हो, चाहे पैंट स्टाइल डायपर हो, चाहे टेप स्टाइल डायपर हो। जैसे कि मैं अपने बच्चे के लिए टेप स्टाइल बैम्बू डायपर का इस्तेमाल करती हूँ, आप भी अपने बच्चे के कंफर्ट के हिसाब से उसके डायपर का चुनाव करिए। दूसरी बात यह है कि डायपर का सही समय पर चेंज होना बहुत ज़रूरी है। अगर हम ये नहीं करते तो हमारा जो उद्देश्य है डायपर पहनाने का कि बच्चा ड्राई रहे, कंफर्टेबल महसूस करे, वो उद्देश्य ही पूरा नहीं होता। और तीसरी बात, पूरे दिन में बच्चे को कुछ डायपर फ्री टाइम दिया जाना चाहिए। बच्चे को आप अलग से एक डायपर फ्री टाइम दें, ये ज़रूरी नहीं है। बच्चे की डे टू डे एक्टिविटीज़ में भी आप डायपर फ्री टाइम दे सकती हैं, जैसे कि बच्चे की तेल मालिश का समय, बच्चे को नहाने के समय, बच्चे को मॉइस्चराइज़र लगाते वक्त, पाउडर लगाते वक्त, इन सारी एक्टिविटीज़ के दौरान भी डायपर फ्री टाइम दिया जा सकता है। अब आपको अलग से डायपर फ्री टाइम देना है या फिर इन एक्टिविटीज़ में डायपर फ्री टाइम को कवर कर लेना है, ये आपका चुनाव है। तो बस इन बातों का ध्यान रखें मॉमीज़, और बिना डरे हुए या गिल्ट के डायपर्स का इस्तेमाल करें।